नमस्कार दोस्तो बोल्स काई मैं आपका सौगत है हमारे किचन में कई ऐसे मसाले मौजूद हैं जो सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं इनी मसालों में हल्दी और काले मिर्च भी शामिल है आम दोर पर हल्दी और काले मिर्च का पाउडर खाने में इस्तेमाल किया जाता है लेकिन आप हल्दी और काले मिर्च के पानी का सेवन भी कर सकते हैं जी हां सुबा खाली पेट हल्दी और काले मिर्च का पानी पीने से सेहत को कई फायदे मिलते हैं हल्दी में कई औशिदियं गुण मौझूद होते हैं इसमें विटमिन C, फाइबर, आइरन और एंटी ऑक्सिडेंट जैसे पोशकतत वपाये जाते हैं हल्दी में anti-inflammatory, antibacterial, antiseptic और anti-viral गुण भी मौझूद होते हैं वहीं काली मिर्च में विटमिन A, विटमिन C, विटमिन B6, विटमिन E, थाइमीन, सोडियम और पोटेशियम जैसे गुण पाये जाते हैं हल्दी और काली मिर्च का पानी पीने से immunity मजबूत होती है और स्वास्त संबंदी कई समस्याइं दूर होती हैं तो चलिए जानते हैं खाली पेट, हल्दी और काली मिर्च का पानी पीने के फायदे क्या-क्या हैं तो आपको बताते हैं कि हल्दी और काले मिर्च के पानी का सेवन करने से शरीर की रोक प्रतिरोधक शम्ता यानि इम्म्यूनिटी मस्बूत होती है हल्दी और काले मिर्च में एंटी बैक्टिरियल एंटी एंफिलेमेंटरी और एंटी ऑक्सिडेंट गुण मौजूद होते हैं रोजाना सुबा खाले पेट हल्दी और काले मिर्च का पानी पीने से बेमारियों और संकर्मन का जोकिम कम होता है इसके लावब डायबेटीस के मरीजों के लिए हल्दी और काले मिर्च का पानी फायदे बन साबित हो सकता है ये इंसुलीन सेंसिटिविटी में सुधार करने में मददगार है इसमें मौजूद गुण ऑक्सिडेटिव तनाव को कम करने में भी फायदे बन है इसके लावब अगर आपको गठिया की शिकायत है तो हल्दी और काले मिर्च के पानी का सेवन आपके लिए लापकारी हो सकता है दरसल हल्दी और काले मिर्च में एंटी इंफलेमेंटरी गुण होते हैं जो सूजन को कम करने में मदद करते हैं रोजाना खाली पेट हल्दी और काले मिर्च के पानी का सेवन करने से जोडो के दर्द और सूजन से राहत मिलती है इसके लावब अगर आप अपने वजन बढ़ने को कम करना चाहते हैं तो आपको हल्दी और काले मिर्च के पानी का सेवन करना चाहिए इसके regular इस्तेमाल से metabolism तेज होता है जिससे वजन घटने में मदद मिलती है इसके लब बदलते मौसम में अक्सर सरदी खांसी की समस्या हो जाती है ऐसे में हल्दी और काली मिर्ज का सेवन करना बहुत फायतेमंद होता है तो आपको बता दें कि आपको हल्दी और काली मिर्ज का पानी कैसे बनाना है हल्दी और काली मिर्ज का पानी बहुत ही असान है इसके लिए आपको बरतन में कप पानी गर्म कर लेना है फिर इसमें आदा चम्मच से कम हल्दी पाउडर और पांच से छे काली मिर्च डाल कर अच्छी तरह उबाल लेना है उसके बाद इसे छान ले और फिर इसमें शहद और नीबू का रस मिला कर पी ले फिलाल इस वीडियो में तो नहीं अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुन न भूले